दोस्तों Windows 11 Insider डेवलपर और बीटा चैनल में एक नया अपडेट आया है 22593। ये जो अपडेट है इसके अंदर क्या क्या फीचर्स स्पेशल मिलने वाला है आपको इस वीडियो में बात करने वाले हैं। अगर आपको ये अपडेट नहीं मिला है आप एक बार सेटिंग्स में जाकर चेक कर लीजिए, ये अपडेट आपको ज़रूर मिला होगा। तो इस अपडेट के अंदर मेजर मेजर जो चेंजेस है, जो अपडेट है, वही बात करेंगे। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। सब्सक्राइब करने के साथ साथ जो बेल वाला आइकन आएगा उसको ऑल पे प्रेस कर दीजिएगा, ताकि ऐसे ही टेक्नोलॉजिकल रिलेटेड वीडियोस और ट्यूटोरियल रिलेटेड वीडियोस मैं अपना चैनल में अपलोड करता रहता हूँ, आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे बात करेंगे स्टार्ट मेनू को लेकर। अगर स्टार्ट मेनू के ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखिए फोल्डर्स, यहाँ पे जो व्यू है जो है पहले से थोड़ा सा चमकीला हो गया है, थोड़ा सा और ज़्यादा फोकस कर दिया गया है फोल्डर के ऊपर। ये जो फोल्डर है यहाँ पे कुछ ज़्यादा खास चेंजेस तो नहीं किया गया है, लेकिन इसका जो चमकीला जो एक यूज़र इंटरफेस है वो यहाँ पे देखने को मिलेगा। पहले क्या होता था कि ये जो फोल्डर है, फोल्डर का जो आइकन वगैरह है यहाँ पे थोड़ा सा डल टाइप का दिखता था, अभी लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा और चमकीला दिखता है। इसके बाद नेक्स्ट जो अपडेट है, अगर आप फाइल एक्सप्लोरर को ओपन करते हो तो यहाँ पे देखिए होम नाम का एक नया एक यहाँ पे ऑप्शन ऐड कर दिया गया है, यानी कि माइक्रोसॉफ्ट अपने आप को धीरे धीरे बदल रहा है, नाम चेंज करके या यूजर इंटरफेस चेंज करके। यहाँ पे देखिए क्विक एक्सेस में आपको ये सब चीज़ देखने को मिल जाएगा। वही क्विक एक्सेस के नीचे आपको यहाँ पे पिंड जो एप्लीकेशन या जो भी फाइल फोल्डर आपको होगा यहाँ पे आपको फेवरेट में शो करेगा। तो यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ नाम में चेंजेस होगा। और इसके अलावा दोस्तों अगर आप क्विक एक्सेस में कुछ भी चीज़ यहाँ पे आप ढूंढ नहीं पा रहे हो, बहुत सारा चीज़ें हैं, तो आप इसको भी यहाँ पे सर्च करके ढूंढ सकते हो। इसके बाद यहाँ पे अगर आप स्टार्ट मेनू को राइट क्लिक करते हो तो यहाँ पे ये जो मेनू है, मेनू यहाँ पे चेंज हो चुका है। चेंज किया हुआ है कि ये जो यहाँ पे टर्मिनल को बाय डिफॉल्ट यहाँ पे ऐड कर दिया गया है। अगर आपका कंप्यूटर में टर्मिनल जो एप्लीकेशन है वो इंस्टॉल्ड है तो यहाँ पे टर्मिनल होगा, बाकी अगर नहीं है तो यहाँ पे आपको पावर शेल बाय डिफॉल्ट देखने को मिल जाएगा। तो अगर आपको कोई भी फाइल एक्सप्लोर या एप्लीकेशन में हो तो अब यहाँ पे अगर विन के प्लस जेड की प्रेस करते हो तो इस जगह पे देखिए यहाँ पे एक कटआउट आपको दिख जाएगा और उसके अंदर आपको नंबर देखने को मिलेगा। मान लीजिए यहाँ पे अगर मैं वन प्रेस करता हूँ तो वन सेलेक्ट हो जाएगा। वन के अंदर जो ऑप्शन यहाँ पे आपको लेफ्ट साइड के लिए वन और राइट साइड के लिए टू, तो यहाँ पे अगर मैं फिर से वापस वन टाइप करता हूँ तो यहाँ पे देखिए इस साइड में आ चुका है। फिर से अगर विन के प्लस जेड प्रेस करता हूँ तो यहाँ पे फिर से नंबर आ जाएगा। और यहाँ पे अगर मैं अभी टू प्रेस करता हूँ तो टू प्रेस करने के बाद अगर अब मैं यहाँ पे टू फिर से प्रेस कर दूँ तो ये जो है ऑटोमेटिक जगह चेंज हो चुका है। तो ये जो चीज़ है पहले नेक्स्ट जो अपडेट है दोस्तों विंडोज़ सिक्योरिटी के बारे में। विंडोज़ सिक्योरिटी में आपको एक नया अपडेट देखने को मिलेगा, कोर आइसोलेशन। और उसके बाद यहाँ पे इसके अंदर आपको मेमोरी इंटीग्रिटी ये जो ऑप्शन है आपको देखने को मिल जाएगा। बेसिकली आपको स्टार्ट बटन के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है विंडोज़ सिक्योरिटी। विंडोज़ सिक्योरिटी आप जैसे इसके अंदर आ जाओगे आपको जाना है डिवाइस सिक्योरिटी में। इसके बाद आपको यहाँ पे मेमोरी इंटीग्रिटी ऑप्शन दिख जाएगा, इसको आपको ऑन कर देना है। अब यहाँ पे देखिए आप जैसे ही इसको ऑन कर दोगे ना तो आपको अपना कंप्यूटर को रिस्टार्ट करना है, अब यहाँ पे ये स्टार्ट हो जाएगा। बेसिकली ये चीज़ क्या है मैं आपको एक बार बता देता हूँ। हर किसी का कंप्यूटर में एक्सटर्नल ड्राइव या इंटरनल ड्राइव जो भी है, जो भी बात है, उसके अंदर जो भी फाइल्स वगैरह होता है ना, उसके अंदर अगर कोई वायरस अटैक हो चुका है तो यहाँ पे ये जो चीज़ है ऑटोमेटिक डिटेक्ट करेगा, डिटेक्ट करके उस चीज़ को यहाँ से हटाने की कोशिश करेगा। तो एक तरीके से देखा जाए तो ये जो चीज़ है आपके लिए, मेरे लिए, हम सब के लिए एक फ़ायदेमंद चीज़ है, जो कि उम्मीद करते हैं ये जो वीडियो है आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, लाइक करने के साथ साथ दोस्तों को शेयर भी कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मैं मिलता हूँ आपके साथ कोई दूसरे टॉपिक में, तब तक के लिए गुड बाय।